हेलो फ्रेंड, यीशु सहाय स्वागत है मेरा EKKA KITCHEN में। आज हम बनाएँगे टमाटर का अचार। इस टमाटर का अचार को बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता है ये देख लेते हैं। इसके लिए मैं एक किलो टमाटर ली हूँ, इसे धो के साफ़ कर ली हूँ और इस तरीके से पका हुआ टमाटर लेना है। और ये देखिए मैं टमाटर को काट ली हूँ। इस तरीके से टमाटर को काटना है और इसमें डालेंगे दो चम्मच नमक और इसे अच्छा से मिला देंगे। अब इसे ढक्कन बंद करके रात भर के लिए ढक के रखेंगे। ये देखिए मैं रात भर रख ली हूँ और टमाटर से कितना सारा पानी निकला है। तो इसी पानी में हमें इमली को भिंगाना है और इस टमाटर को निचोड़ निचोड़ के हमें कोई बर्तन में फैला के सुखाना है। इस टमाटर को एक या दो दिन के लिए आप धूप में सुखा सकते हैं। तो इसी तरीक़ा से हमें सारे टमाटर को एक एक करके फैला लेना है। तो ये देखिए मैं सारा टमाटर को फैला ली हूँ। अब इसी पानी में डालेंगे 100 ग्राम इमली। इमली से मैं बीज नहीं निकाली हूँ। भींगने के बाद इसको निचोड़ के इसका बीज को अलग कर लेंगे और इसे रख देंगे फ्रिज में एक दिन के लिए। तो ये देखिए टमाटर हमारा अच्छा से सूख गया है। एक दिन में अच्छा से सुखा ली हूँ। तो टमाटर को हमें इस तरीक़ा से सुखाना है। और ये देखिए इमली हम लोग का अच्छा से भींग गया है। तो इस इमली को अब इस तरीक़ा से हमें निचोड़ना है और निचोड़ निचोड़ के इसका बीज को अलग करना है। ये देखिए मैं बीज निकाल के छलनी कर ली हूँ। अब इस पानी में हम लोग डालेंगे सूखा हुआ टमाटर को। ये देखिए मैं सारा टमाटर को डाल ली हूँ। अब इसे एक बार अच्छा से मिला देंगे। अब लेंगे एक ग्राइंडर, उसमें सारे टमाटर को डाल के पीसेंगे।
तो ये देखिए मैं सारा टमाटर को डाल ली हूँ। ये देखिए मैं सारा टमाटर को डाल ली हूँ। अब ढक्कन बंद करके पीसेंगे। ये देखिए मैं टमाटर को मैं महीन पीस ली हूँ। तो टमाटर को हमें इस तरीक़े से महीन पीस के लेना है। मसाला में मैं एक छोटी चम्मच धनिया, एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच सरसों। सरसों काली या पीली कोई भी सरसों आप ले सकते हैं। कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है, इसमें डालेंगे मसाला और मसाला को भूनेंगे। तो ये देखिए मसाला हमारा चटक गया है और मसाला को निकाल के ठंडा होने के बाद इसे पीसेंगे। इसी कढ़ाई में मैं ली हूँ 200 ग्राम सरसों का तेल। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच चना दाल और इसे भी डाल के अच्छा से दो मिनट के लिए पकाएँगे। और इसमें डालेंगे, अब इसमें डालेंगे एक चम्मच पचफोरन और इसे भी चटकने देंगे। और इसमें डालेंगे तीन लाल मिर्चा, जिसे मैं दो टुकड़ों में काट ली हूँ। इसे भी अच्छा से चला देंगे। और इसमें डालेंगे नौ दस करी पत्ता। और इसको चलाते हुए पकाएँगे। और इसमें डालेंगे दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, जिसे मैं दरदरा पीस ली हूँ। और इसको भी दो मिनट के लिए अच्छा से पकाएँगे। तो ये देखिए मैं दो मिनट अच्छा से पका ली हूँ। अब इसमें डालेंगे टमाटर, पिसी हुई टमाटर, और इसको भी मीडियम आंच में चलाते हुए पकाएँगे।
तो देखिए मैं पाँच मिनट पका ली हूँ और इसमें डालेंगे भुना हुआ मसाला जिसे मैं दरदरा पीस ली हूँ। इसको डाल के मिला देंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसे डाल के एक मिनट के लिए अच्छा से भूनेंगे। तो देखिए मैं एक मिनट अच्छा से भून ये देखिए मैं चलाते हुए पका ली हूँ। आप मुझको थोड़ा नमक कम लग रहा है तो इसमें मैं एक छोटी आधी चम्मच नमक डाल रही हूँ और नमक डाल के मीडियम आंच में पकाएँगे। तो ये देखिए टमाटर हमारा तेल छोड़ रहा है, यानी कि हम लोग का अचार बन गया है। तो इस तरीक़ा से हमें अचार को मीडियम आंच में पकाना है। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच विनेगर। विनेगर डालने से टमाटर का अचार हम लोग का ख़राब नहीं होता है और जब हम विनेगर डालते हैं तो इसे अधिक देरी तक नहीं पकाना होगा, नहीं तो हम लोग का अचार का स्वाद ख़राब हो जाएगा। अब गैस को ऑफ़ कर देंगे। तो ये देखिए हम लोग का टमाटर का अचार बन के तैयार है। अब इसे अब निकालेंगे। ये देखिए टमाटर का अचार बन के तैयार है। मेरा ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अपना कीमती समय निकाल के देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।